जे एडवांस 2022 पेपर वन एक और मेमोरी बेस्ट कोश्चन ये कोश्चन पुछा गया था करेंट इलेक्रिसिटी से तो यहां में करेंट निकालना है तुरू इच ब्रांच है ना तो कुछ इस तरह का कोश्चन मुझे टेलिग्राम ग्रूप में रिसीव हुआ और बचे ने करेंट पूछा गया था अलग-अलग रिजिस्टेंस के अक्रॉस करेंट हमें फाइंड आउट करने ते तो कुछ इस तरह से हमारे पास में कोश्चन दिया हुआ है बहुत सारे हमारे पास में रिजिस्टेंस है और यहां पर बैटरी भी दिया हुआ है एक 6 बोल्ट की करने जखोंगे तुमने एक्स और बहुत सारे केस्स दीए तो वहां पर हम लोग जिस तरह से की से मेटरी हम लोग को यहां पर यूज करने वाले ओव ब्रांच आगला दिख रहोगा है उसी तरह से आगे वाला जो ब्रांच हो सिमेंटरी मतलब अगर कोई ख्रेंट बीच ब दुनिया सब कुछ सेम है आगे की दुनिया सब कुछ सेम है इधर वाला देखो सब कुछ सेम है तो बीच वाले की रस्पेक्ट में मतला बीच वाली लाइन के रस्पेक्ट में ऊपर नीचे सिमेट्री है ठीक है तो उसी तरह से अगर यहां पर करेंट i2 जाता है तो यहां भी current i2 जाएगा i2 जाएगा ठीक है उसी तरह से अगर यहां से current यहां पे current अगर i3 जाता है यहां से i3 तो यहां भी current i3 जाएगा मतलब एक तरह से पूरी तरह से मारे पास में symmetry बन गई किस तरह की symmetry बन गई देखो यहां यह यह ब्रांच यह बीच वाला बीच वाला जू भी ए बीच के बीच वाला के रस्पेक्ट में ऊपर नीचे इस तरह सेphonेट्री बन गए अगर एक बार industry बन gए तो ये वाला जो point है और ये वाला एक दम आराम से दिखेगी सिमेट्री तो फोल्ड करने का क्या फैदा हुआ कि ये पॉइंट और ये पाइंट पॉइंट का पॉडेंशल तो सेम है उपर-nीचे वाला तो फोल्ड अगर कर देंगे तो ये वाली ब्रांच और ये वाली ब्रांच न दिख रहा होगा ये वाली और यह वाली ब्रांच दोनों पैरलल में हो जाएंगे जैसे ही फोल्ड गया यह दोनों पैरलल में हो जाएंगे है न क्योंकि यहां पोटेंचल यहां पोटेंचल सेम हो गया न तो यह वाली ब्रांच और यह वाली ब्रांच पैरलल हो जाएंगे तो मैं यहां से यह बोलता होगे उसी तरह से यह वाली और यह वाली रेजिस्टेंस पैरलल में होगे तो इसको हम लोग सारा पैरलल कॉमिनेशन क्योंकि वन वन ओम है तो बहुत आराम से हम लोग इसको पैरलली इसको एड़ कर सकते हाफ आप बन जाएगा तो सबसे पहले इन दोनों का सम करके मैं इधर हाफ बना देता हूँ और यह वाला को सम करते यह वाला रिए वाला को भी ढ़ना देता है और इसको हम लोग बना देता है यह दू इस तरह से बना दिया बीच वाला एजए आजएचर आचा बीच है और वन वोल्ट है अगर मैं इसका सेटो ना घुर्ण को इधर ले लूँ और ऻिख फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि हमें सारे ब्रांचे क्या अंदर मैं क्या करता हूं इस ब्रांच के अंदर मैं alignment change करने से मुझे कोई दिख करती है कोई रोक नहीं सकता है मुझे मेरे इस branch में current में कोई फर्क नहीं पड़ता है ठीक है तो मैं वो इसलिए कर रहा हूँ कि देखना वो चीजे को और आसान कर देगा है ना बचा यहाँ पर 1 ohm तो यह हमारे पास में 1 ohm बहुत अच्छे तरीके से situation आ गया अब हम लोग यहाँ पर यहाँ पर एक काम करेंगे इस point का हम लोग potential find out कर लेंगे आसानी से कर सकते हैं इस point का potential इसलिए मैंने देखो यहाँ पर यहाँ पर 1 और यहाँ पर सारे आने वाली current अगर मालने i1 यहाँ से i2 और यहाँ से i3 तो sum of all the current junction हम लोग जो current junction law पड़ते हैं कृचॉप्स current law भी बोलते हैं उसको तो सारे जो current का sum को हम लोग 0 कर देंगे मतलब हम लोग बोड़ रहे हैं i1 प्लस i2 प्लस i3 को हम लोग 0 कर देंगे अच्छा i1 क्या होगा वही current होगा जो यहाँ से निकल के इधर से होके यहाँ पर गया होगा i1 i1 नहीं क्या होगा तो i1 कैसे निकालेंगे हम लोग एक काम करेंगे देखो हम लोग एक काम करते हैं कुछ reference हम लोग ले लेते हैं तो इस point का reference 12 volt के इधर वाला reference अगर हमने 0 volt लिया है ले सकते हम लोग कही से किसी को भी जूर ले सकते हो उसके reference में यहाँ पर कितना volt जा जाएगा यहाँ पर लोग को हमने 0 लिया है तो यह हमेशा जो potential हम लोग define करते हैं वो reference point के reference के हिसाप से हम लोग define करते हैं ठीक है यह 0 है तो यह 12 है यह 18 अगर हम इसको एक ले ले सकता था तो यहाँ पर 13 होता और यह 19 हो जाता ठीक है तो I1 हम लोग देखेंगे I1 कैसे निकाल सकते 18 minus V divided by आने वाले रास्ता में आने वाले जो भी resistance है हम लोग लिखेंगे 18 minus V यहाँ से यहाँ तक का potential difference हो गया इन दोनों का divided by आने वाले रास्ते का resistance कितना हो जाए 1 plus 1 by 2 that is 3 by 2 3 by 2 plus I2 देखो कितना निकल जाएगा I2 निकल जाएगा 12 minus 12 minus V divided by half 12 minus V divided by half plus इधर कितना निकल जाएगा यह निकल जाएगा 0 यहाँ पर potential 0 है 0 minus V divided by 3 by 2 इन सबका sum किसके बराबर होगा 0 के बराबर होगा तो अब इसको ज़रा हम लोग solve करें तो उपर कितना चला जाएगा हाफ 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 सबसे हम लोग ऐसे हटा सकते हैं और यहाँ पर से 3 सबसे multiply कर दो तो यह 18 minus V हो जाएगा और यहाँ से 3 multiply होगा इस टर्म में तो बारत यह 36 minus 3 V हो गया और plus 0 minus V that is equal to 0 अच्छा यहाँ से जोड दिया जाए कितना हो गया 18 और च्छत्यस और उधर कितना जाएगा आठ च्छे चौदा कि चार एक एक तीन चार और एक पांच चाववन हो गया that is equal to 4V और 5B sorry यहां से 5B लोग बोलेंगे तो V की जो value आ गई that is 54 by 5V घ्यां यह की voltage आ गयी कहां की voltage आ गई यह किसी की वोयट की वुल्टेज है इसी point की व läuft 54 भ्वाइ ठीक है आगे चलते हैं लोग यहां का व्यूटेज निकाला है 54 di biking और यहां का यहां पर जो resistance है ना, उसको यहां से हटाया था और उदर लिया था, इसको मैंने यहां पर ले लिया था, कोई कोई दिक्कत नहीं हम लोग देख भी दिख चुके थे, यहां पर one ohm लिया था मैंने, इस resistance को इधर shift किया था, और उसके basis पे मैंने बोला था कि यहां का जो potential है, वो 0V हमने आजिम किया, यहां का potential हमने 12V आजिम किया, उसके basis पे यहां का जो potential है, यहां का जो potential है, वो 18V हुआ, 12V और इस तरह से हमने इसको define किया है, तो अब point P के respect देखो, यहां से, current हम लोग यहां से मैं दूसरा pencil लिट करता हूँ, current हम लोग यहां से निकाल सकते क्या, यह current, यह current और यह current सेम होने वाला है, कितना होने वाला है, 12-54 divided by 5, यह तो voltage difference है, divided by 1 ohm, यह इसका current हो गया, आई बोल दो, आई 1 बोल दो इसको चलो, आई 1, तो सेम आई 1 यहां पर flow रहा है, तो यह हो रहा है, तो यह किता 12-54, 6, 6 by 5 ampere, एक तो यह हो जाएगा, यहां पर I इवन जो current हमको निकालना, यह यह निकल जाएगा, अच्छा, I2 और I3 जो और भी current हमको निकालने हैं, वो कैसे निकाले, तो एक काम देखो, यहां पर इसका voltage भी हम लोग निकाल लेते हैं, चलो, सेम जैसा हम यहां का voltage निकालना ना, वैसे यहां का voltage निकालने के लिए, यह यहां का voltage निकालने के लिए, यहां पर जो भी आ रहा है current, उसको 0 करो, यहां का current, प्लस यहां का current, सब का sum 0 करो, तो यहां पर जो आने वाले current है, तो इस branch से जो आ रहा है, वो कितना आ जाएगा, दूसरा pencil ले लेते हैं, एक मिनट, यहां से इस branch में जो current आ रहा है, वो आ 15- V- divided by 1 यहां से करेंट आ रहा है यहां से कितना करेंट आ रहा है यहां से 54 by 5 सेम वही हो जाएगा 54 by 5 minus V- divided by 1 तो इसको मैं 2 times कर देता हूं यह होला टर्म को 2 times कर देता हूं सब सम 0 हो जाएगा यहां से मैं V- निकाल दूँगा तो चववन दुना 108 बटा 5 minus प्लस 18 बराबर 3 V- तो V- की वेली आसे में लोग निकाल सकते हैं कि आप 185,199 divided by 5 into 3 that is V- और यह कितना निकल जाएगा 366 बटा 5 तो V- निकल गया मेरे पास में 66 बटा 5 V तो V- अब तो आराम से बिल्कुल हम लोग करेंट निकाल सकते हैं जिस भी ब्रांच में चाहिए है ना इसको मैं हटा देता हूं अब कौन से ब्रांच में करेंट चाहिए देख लो अब तो बिल्कुल तुम्हारे ले बहुत ही आसान हो गया अब सपोज हमको इस ब्रांच में कितना करेंट फ्लोर जाहिए यह 66 बाइफाइव है बतलब हाइयर पुटेंचल पर यह है ना तो 66 बाइफाइव बोल्टेंच यहां से थोड़ा हटाता हूं यहां से बारा बटा पांच अगर जा रहा है तो बागी जगर पर भी मैं आईवन तो आपने निकाली निकाली रखा रहा है ना रहा और देखो यहां पर इस पॉंट पर बार और 6 मिलके यहां पर 18 बनाएंगे इधर 18 बटा 5 क्योंकि इस जंक्शन में इधर से 12 बटा 5 इधर से 6 बटा 5 तो इधर भी 18 बटा 5 ठीक है सिमेटरी से तो सारे ब्रांचे में हमने कर लिया कि करिंट कितना होगा तो इस तरह से इस कोश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं हमारा अपडेट आता रहेगा जैसे जैसे मुझे कोश्चन पदा चलते रहें मैं अपलूड करता जाओंगा ठीक है तो हमारे टेलिग्राम को ग्रूप को जॉइन कर सकते हो लिंक डिस शेर करो हम लोग उसको डिस्कस करते जाएंगे यूट्यूब पे थैंक्यू सो मच